हेलो एवरीवन, आज जो टॉपिक हम देखने वाले हैं वो है amputation, stump care and its rehabilitation. सबसे पहले बात आती है कि एम्प्यूटेशन होता क्या है। बॉडी से किसी भी पार्ट या किसी भी लिम्ब को रिमूव कर देना एम्प्यूटेशन कहलाता है। इसके कॉजेज में सबसे पहला आता है कंजेनाइटल। कंजेनाइटल का मतलब है कि बाय बर्थ ही हमारी बॉडी में कोई चीज़ ऐसी प्रेजेंट है या किसी चीज़ की हमारे अंदर कमी है जिसकी वजह से हमारा बॉडी पार्ट प्रॉपर ग्रो नहीं कर पाया या वो प्रॉपर तरीके से डेवलप ही नहीं हो पाया। नेक्स्ट इज एक्वायर्ड। एक्वायर्ड में सबसे पहला आता है ट्रॉमा। ट्रॉमा ट्रॉमा में हम लोग मोस्टली केसेस सुनते हैं कि रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट में कई बार लोग अपना लिम्ब या पार्ट जो है वो खो देते हैं। नेक्स्ट इज वेस्कुलर। वेसल्स में कोई ऐसी डिसीज या कुछ प्रेजेंट है जिसकी वजह से हमको एम्प्यूटेट करना पड़ रहा हो। इन्फेक्शन, इन्फेक्शन को स्प्रेड होने से प्रिवेंट करने के लिए हमें एम्प्यूटेट करना पड़ता है। नियोप्लाज्म, कैंसर को प्रिवेंट करने के लिए कि कैंसर जो है वो आगे ना फैले, इस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए हमें एम्प्यूटेट करना पड़ता है। न्यूरोपैथिक, न्यूरोपैथिक कंडीशंस में भी कई बार हमको एम्प्यूटेट करना पड़ता है। अगली बात आती है जनरल प्रिंसिपल ऑफ एम्प्यूटेशन की। एम्प्यूटेशन का बेसिकली एक ही जनरल प्रिंसिपल है कि जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा हमें लिम्ब की लेंथ को प्रिवेंट करना चाहिए या फिर कटने से बचाना चाहिए, क्योंकि हमें बाद में उस पर प्रोस्थेटिक लगाना है और प्रोस्थेटिक पे जितना हो सके उतना हमें कम स्ट्रेस देना चाहिए ताकि पेशेंट जो है वो ईजिली मोबिलिटी में वापसी आ सके। Next is surgical principle of amputation. Amputation, amputation की सर्जरी करते टाइम हमें कुछ चीज़ों का स्पेशल ध्यान देना चाहिए, जिसमें सबसे पहला आता है यूज़ ऑफ टॉर्निक्यूट। टॉर्निक्यूट को यूज़ करना इसलिए एडवाइस किया जाता है क्योंकि वो टॉर्निक्यूट लगाने से हमें एक ब्लडलेस फील्ड मिल जाती है, जिसकी वजह से एम्प्यूटेट करना और ईजी हो जाता है। Next is level of amputation. Level of amputation का यहाँ पे ये मतलब है कि हमारा जितना भी एफर्ट है वो ये होना चाहिए कि जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा हमें लिम्ब लेंथ को प्रिवेंट करना है। Next is skin flaps. Skin जो है वो मोबाइल होनी चाहिए, सेंसेशन उसमें इंटैक्ट होना चाहिए और उसमें कोई भी स्कार का फॉर्मेशन नहीं होना चाहिए। मसल्स, मसल्स जो है वो three to five centimetre distal cut करना चाहिए बोन के काटने से, क्योंकि हमें मसल्स को रैप करके वापसी बोन के साथ जोड़ना होता है। नेक्स्ट इज नर्व। नर्व्स को बोन लेवल के प्रॉक्सिमली ही रिट्रैक्ट कर देना चाहिए। अगली बात आती है सर्जिकल प्रोसीजर्स ऑफ एम्प्यूटेशन की। मसल्स को मैनेज करने के लिए बेसिकली दो तरह का सर्जिकल प्रोसीजर यूज किया जाता है एम्प्यूटेशन के केस में, जिसमें सबसे पहला आता है मायोडेसिस। मायोडेसिस क्या होता है? मसल्स और फेशियाई दोनों को एक साथ डायरेक्टली बची हुई बोन पे सूचर कर दिया जाता है ड्रिल होल्स के थ्रू। और अगला आता है मायोप्लास्टी, जिसमें मसल्स को पहले आपस में एक दूसरे के साथ जोड़ा जाता है और उसके बाद उसको बोन के एंड पे जोड़ा जाता है। Next is types of amputation. Amputation को अलग अलग बेसिस पे क्लासीफाई किया जाता है, जिसमें सबसे पहला बेसिस आता है सर्जिकल टेक्निक के बेसिस पे। सर्जिकल टेक्निक के बेसिस पे ये टू टाइप्स का होता है, provisional and definitive. Provisional amputation क्या होता है, जिसमें प्राइमरी हीलिंग या तो हो ही नहीं पा रही है या डिले हो चुकी है। क्यों? क्योंकि इन्फेक्शन, इस्चीमिया और वुंड की वजह से। तो इमरजेंसी केस में हमें एम्प्यूटेट करना पड़ रहा है। इसमें कोई भी लेवल फिक्स नहीं रहता है, इसमें सिर्फ पेशेंट के पार्ट को प्रिवेंट बचाने के लिए हम लोग एम्प्यूटेट कर देते हैं। Next is definitive. Provisional amputation के बाद पर्टिकुलर प्रोस्थेसिस को माइंड में रखते हुए एक सेट लेवल पे काटना डेफिनेटिव एम्प्यूटेशन में आता है। Next is on the basis of anatomical level. Anatomical level के बेसिस पे ये दो तरह का होता है, disarticulation and through bone. Disarticulation का मतलब होता है कि जो एम्प्यूटेशन है वो जॉइंट से किया गया है, यानी कि जो प्रॉक्सिमल पार्ट है वो बॉडी के इंटैक्ट रहेगा और जो डिस्टल पार्ट ऑफ जॉइंट है वो रिमूव कर दिया जाता है। And next is through bone, bone के शाफ्ट के थ्रू एम्प्यूटेशन करना। इसमें कोई भी पर्टिकुलर जॉइंट इन्वॉल्व नहीं होता। जॉइंट जाता है तो उसमें पूरा प्रॉक्सिमल एंड डिस्टल दोनों आर्टिकुलेटिंग सरफेस जाते हैं। Next is levels of amputation. कुछ सेट लेवल्स ऑफ एम्प्यूटेशन हैं जिसके बेसिस पे हमें बाद में प्रोस्थेसिस लगाने में इजी रहता है, जिसमें सबसे पहला आता है जिसमें सबसे पहला आता है फोर क्वार्टर, यानी कि इंटरस्कैपुलोथोरेकिक, जिसमें कि हम लोग शोल्डर जॉइंट को भी पूरा काट देते हैं और स्कैपुला और थोरेकिक के लेवल पे हम लोग एम्प्यूटेट करते हैं। नेक्स्ट इज शोल्डर डिसआर्टिकुलेशन, यानी कि शोल्डर जॉइंट के बीच में से हम लोग कट करते हैं। दूसरे वर्ड्स में बोले तो ग्लिनॉइड कैविटी जो है वो इंटैक्ट रहती है और जो ह्यूमरस है उसे रिमूव कर दिया जाता है। नेक्स्ट इज ट्रांसह्यूमरल, एल्बो के बीच में, एल्बो के ऊपर और ह्यूमरस के बीच में से काटना। नेक्स्ट इज एल्बो डिसआर्टिकुलेशन, यानी कि एल्बो के बीच में से काटना। ट्रांस रेडियल, रेडियस के बीच में से और एल्बो के नीचे से काटना। रिस्ट डिसआर्टिकुलेशन, जिसमें हम लोग रिस्ट जॉइंट के बिल्कुल बीच में से काटते हैं, जिसके बाद हैंड जो है वो रिमूव कर दिया जाता है और जो फोर आर्म है वो इंटैक्ट रहती है। ट्रांस मेटाकार्पल, जिसमें हम लोग मेटाकार्पल के लेवल्स के बीच में से काटते हैं, जिसके बाद फेलेंजेस और फेलेंजेस और पर्टिकुलर फिंगर जो है वो रिमूव कर दी जाती है। Next is level of amputation in lower limb, जिसमें सबसे पहला आता है हेमीपेल्वेक्टॉमी, पेल्विस में से काटना, जिसके बाद पूरा का पूरा lower limb including the hip, knee and ankle joint remove किया जाता है। Next is hip disarticulation, hip joint के बीच में से काटना। ट्रांसफिमोरल एम्प्यूटेशन, फीमर के बीच में से काटना। नी डिसआर्टिकुलेशन, नी जॉइंट के बीच में से काटना। ट्रांस ट्रांसटीबियल एम्प्यूटेशन, टीबिया के बीच में से काटना। साइम्स एम्प्यूटेशन, एंकल जॉइंट के लेवल पे काटना। रेज एम्प्यूटेशन, फुट के किसी भी पर्टिकुलर रे को रिमूव करना एंड टो एम्प्यूटेशन, टो को रिमूव करना। कॉम्प्लिकेशंस ऑफ एम्प्यूटेशन, जिसमें सबसे पहला आता है फेलियर ऑफ हीलिंग। हो सकता है कि बॉडी में किसी पर्टिकुलर चीज़ की कमी हो या पर्टिकुलर न्यूट्रिशनल सब्सटेंस की कमी हो, जिसकी वजह से जो हमारा एम्प्यूटेटेड पार्ट है वो प्रॉपर तरीके से हील ना पा रहा हो। Inadequate blood supply, blood supply कम होने की वजह से प्रॉपर ऑक्सीजन एंड न्यूट्रिशन ना मिलने की वजह से जो है वो प्रॉपर हील ना हो। रिकरेंट ऑफ डिसीज, जिस भी कारण की वजह से, जिस भी कारण या फिर पर्टिकुलर इन्फेक्शन, कैंसर, जिस भी वजह से हमने उस पार्ट को रिमूव किया था वो कारण वापस आ जाना। Painful neuroma and phantom limb pain. Thank you and now Anand will continue the topic.
Hello everyone, myself Anand Yadav. So next is stump. Amputation के बाद जो पार्ट बच जाता है उसे स्टंप कहते हैं। इसे हम रेजिडुअल लिम्ब भी कह सकते हैं। जब लिम्ब को स्किन, मसल, नर्व्स और बोन से कट कर देते हैं तब स्टंप क्रिएट होता है। ठीक है, कट होने के बाद जो पार्ट बच जाता है उसे स्मूथ किया जाता है, उसको वापस जोड़ा जाता है ताकि पेनफुल सेंसेशन को प्रिवेंट किया जा सके। ठीक है, ओके। स्टंप कंडीशनिंग क्या होता है? स्टंप कंडीशनिंग एम्प्यूटेशन के बाद स्टंप पार्ट के श्रिंक होने के प्रोसेस को फास्ट या एसेलरेट किया जा सके, वही स्टंप कंडीशनिंग है। अगर प्रॉपर कंडीशनिंग की जाए तो स्टंप नेचुरली ही स्टार्टिंग के डेज में श्रिंक होना शुरू हो जाता है। ओके, श्रिंकर्स और बैंडेजेस यूज़ किए जाते हैं प्रोसेस को तेज करने के लिए और ये इडिमा और स्वेलिंग को प्रिवेंट करते हैं।
श्रिंकर्स और बैंडेजेस यूज किए जाते हैं प्रोसेस को तेज करने के लिए और ये एडिमा और स्वेलिंग के को प्रिवेंट करते हैं।
स्टम्प कंडीशनिंग एक इंपॉर्टेंट स्टेप है एज इसके बाद ही प्रोस्थेसिस फिट किए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट is stump pen और phantom limb pain. Phantom limb sensation वो सेंसेशन होती हैं जो कि एम्प्यूटेड लिम्ब में आती है, ठीक है। मोस्टली ये पेनफुल सेंसेशन होती है, इसलिए इसे फैंटम लिम्ब पेन कहते हैं। ये एक पेनफुल सेंसेशन होती है, इसलिए इसे फैंटम लिम्ब पेन कहते हैं। फैंटम का मतलब ये नहीं कि ये एक इमेजिनरी है, ये एक रियल फिनोमिनन है जिसे कंफर्म किया गया है ब्रेन इमेजिंग स्कैन से। एक स्कैन होता है ब्रेन इमेजिंग स्कैन से कि कैसे नर्व सिग्नल ब्रेन के पास जाते हैं, ठीक है। फैंटम का मतलब ये नहीं कि ये एक इमेजिनरी है, ये एक रियल फिनोमिनन है जिसे कंफर्म किया गया है ब्रेन इमेजिंग स्कैन से कि कैसे नर्व सिग्नल ब्रेन के पास जाते हैं। Okay, treatment of stump limb pain. Stump pain को कम कर, करने के लिए अपन मेडिसिन देते हैं, जैसे कि एनएसएआईडीज हो गया, एंटी कन्वल्जेंट्स हो गए, एटसेट्रा। और अगर इनसे ठीक ना हो तो एनेस्थेटिक इंजेक्शन भी दे देते हैं, ठीक है। Stump care, कैसे हम स्टंप की केयर कर सकते हैं? एज स्टंप की केयर करना भी ज़रूरी है ताकि कॉम्प्लिकेशंस ना हो। सबसे पहले स्टंप को क्लीन और ड्राई रखना चाहिए ताकि इन्फेक्शन होने से बच सके। डेली स्टंप को गुनगुने पानी से धो के सुखाने के बाद उस पर टैल्कम पाउडर अप्लाई करा जाता है, ठीक है। एक ज़रूरी बात, जब तक स्किन पूरी तरह से हील ना हुई हो प्रोस्थेसिस मत लगाना, ठीक है। स्टंप सॉक्स को डेली चेंज करना चाहिए। अब आते हैं अपन इसके पीटी मैनेजमेंट पर। तो फिजियोथेरेपिस्ट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है।
ऑपरेशन से पहले वो assessment and strength training provide कराता है और ऑपरेशन के बाद प्रोस्थेसिस लगने के पहले और बाद दोनों में रोल प्ले करता है। ठीक है, अब आते हैं सबसे पहले अपन इसके प्री ऑपरेटिव मैनेजमेंट पर। प्री ऑपरेटिव मैनेजमेंट तभी पॉसिबल है अगर एम्पुटेशन किसी इन्फेक्शन के कारण करना पड़े। प्री ऑपरेटिव ट्रेनिंग करवाएंगे सबसे पहले, जैसे कि ब्रीथिंग एक्सरसाइज हो गई, strengthening of all muscles, mobilisation exercise, bed mobility, transfer bed to wheel chair और toilet in case of lower limb, और फिर व्हील चेयर ट्रेनिंग। ओके, उसके बाद आता है post ऑपरेटिव मैनेजमेंट। अब एम्प्यूटेट करवाने के बाद फिजियोथेरेपिस्ट के कुछ एम होते हैं जिनको वो ध्यान में रखकर treatment करता है। इसमें सबसे पहले आता है कॉन्ट्रैक्चर बनने से रोकना, जिसके लिए पोजीशनिंग बहुत ज़रूरी होती है, है ना। उसके बाद आता है अनअफेक्टेड लिम्ब को स्ट्रेंथन करवाना, क्योंकि सारा वर्कलोड अब इसी अनअफेक्टेड लिम्ब पर आ जाएगा। फिर अफेक्टेड लिम्ब की मसल्स को स्ट्रेंथन और कोऑर्डिनेट करवाना, बैलेंस रिट्रेन करना, फंक्शनल एक्टिविटीज़ को वापस परफॉर्म करवाना, कंट्रोल एडिमा और जितनी जल्दी हो सके पेशेंट को मोबिलाइजेशन, मोबिलाइज करवाना। अब नेक्स्ट पार्ट है इसका प्री प्रोस्थेटिक, मतलब एम्प्यूटेशन के बाद प्रोस्थेटिक लगाने से पहले फिजियोथेरेपिस्ट एक बेहतरीन रोल प्ले करता है। ठीक है, तो सबसे पहले है एडिमा कंट्रोल। कैसे करते हैं एडिमा कंट्रोल? तो इसके लिए एलिवेशन, जो कि पिलो से करवाते हैं या फिर बैंडेजिंग, श्रिंकर सोकर्स और रिजिड ड्रेसिंग भी करा सकते हैं। ओके, एडिमा कंट्रोल के बाद स्टंप स्ट्रेंथनिंग, जो कि प्रोग्रेसिव रेजिस्टेड एक्सरसाइज यानी कि पीआरई से अचीव कराई जाती है। उसके बाद स्टंप मोबिलाइजेशन, जिसके लिए पेशेंट को एक्टिव आरओएम करवाते हैं, लेकिन यदि एक्टिव आरओएम पॉसिबल ना हो तो पैसिव आरओएम करवाया जाता है। नेक्स्ट is pressure, जिस, जिससे कि स्वेलिंग प्रिवेंट होगी, और मसाज जो कि फैंटम पेन, पेन को कम करने में हेल्प करेगा। ठीक है, रेजिडुअल लिम्ब रैपिंग, अगर स्टंप को अर्ली स्टेज में ही रैप कर दिया जाए तो काफ़ी बेनिफिट मिलता है, जैसे कि एडिमा डिक्रीज होता है, स्टंप शेपिंग में असिस्ट मिलती है, कॉन्ट्रैक्चर प्रिवेंशन होता है, स्किन प्रोटेक्ट रहेगी, डिस्कम्फर्ट और फैंटम पेन कम होगा। उसके बाद लास्ट आता है अपना post प्रोस्थेटिक। अब प्रोस्थेसिस लगाने के बाद फिजियोथेरेपिस्ट पेशेंट को गेट ट्रेनिंग करवाता है, जिससे कि उसे प्रोस्थेसिस के साथ चलने में प्रॉब्लम नहीं होती और साथ ही साथ पेशेंट को स्टंप को हैंडल करना सिखाते हैं ताकि कॉम्प्लिकेशंस ना हो फ्यूचर में। ठीक है, तो इसी के साथ thank you and have a good day. Stay safe, stay healthy and stay positive.